हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे। एंड आपके लिए एक काफ़ी दुख की न्यूज़ हम लेकर आ रहे हैं, जिसे हम इन इंग्लिश बैड न्यूज़ कहते हैं। और ये हिमाचल में कोई नई बात नहीं रही है कि हिमाचल के अंदर कोई भी एग्ज़ाम होता है तो एग्ज़ाम के तुरंत बाद ही एक ऐसी न्यूज़ सभी को देखने को मिलती है जो कि एक आम सी बात हो गई है, जिसे हम कहते हैं पेपर लीक होना। पेपर या तो पेपर के टाइम में लीक होता है या तो पेपर के बाद में लीक होता है। तो इस बार भी जो हमारे पास JOA IT का एग्ज़ाम हुआ है पोस्ट कोड 939, उसमें भी इसी तरह का जो है वो केस देखने को मिला है और सभी स्टूडेंट डिमांड कर रहे हैं कि पेपर्स को दोबारा से लिया जाए। अब आइए जानते हैं कि जो भी डिपार्टमेंट है उसका क्या कहना है कि वो पेपर दोबारा लेगा या नहीं लेगा, या अगर वो पेपर दोबारा नहीं लेंगे तो जो वहाँ पे स्टूडेंट्स थे या कौन-कौन से स्टूडेंट वहाँ पे पकड़े गए हैं, किस तरह का पैटर्न ये सारा रहा है। इस वीडियो में हम इस पूरे के पूरे जो भी हमारे पास कर्म कांड हुआ है इसके बारे में हम बात करेंगे। ओके, तो आई होप कि आपको अब मेन स्क्रीन जो यहाँ पे विजिबल हो रही होगी, एक बार हम चेक कर लेते हैं। ओके, सो चलिए जानते हैं। तो देखिए, हिमाचल की अगर बात करें तो हिमाचल में जो भी जे का हमारे पास पेपर यहाँ पे हुआ है, इसमें अगर आप देखोगे तो हमारे पास पेपर जो है वो स्पेशली लीक हो चुका है। ओके, जिसमें अगर आप अगर क्लियर करूँ मैं आपको तो अब इसमें जो अभ्यर्थी हैं, छः अभ्यर्थी जो हैं उनको गिरफ्तार भी कर दिया गया है। ओके, एंड अब उनकी जांच जो वो शुरू हो गई है। यहाँ पे थोड़ा ना उल्टा पुल्टा हो गया है सारा, तो मैं आपको डायरेक्टली बता देता हूँ किस तरह से जो है ये सारी बात हमारे पास हुई है। बेसिकली ये मंडी से हमारे पास निकल के सामने आया है। हुआ क्या है आपके पास कि जो भी जूनियर ऑफिसर असिस्टेंट की जो परीक्षा थी उसका पेपर पहले ही लीक कर दिया गया। पुलिस ने इस मामले में जो छः लोगों को गिरफ्तार किया है और बताया जाता है कि जब पेपर शुरू हुआ था हमारे पास, यानी जो भी परीक्षा शुरू हुई थी, इससे पहले ही, जैसे अगर स्टार्ट होने से पहले ही किसी पर्सन ने जो भी पेपर था उसके फ़ोटो क्लिक करके व्हाट्सएप के ऊपर वायरल कर दिए। ओके, तो आप देखिए पेपर तो तभी मिलता है जब पेपर हम अगर एग्ज़ाम देने जाते हैं, तो विदाउट एग्ज़ाम हमारे पास पेपर कैसे आएगा, तो ये भी एक बात है। एंड जो भी आपके पास था, ये रविवार को सुंदरनगर के जो निजी कॉलेज था एक, वहाँ पे ये हुआ है। ओके, तो पेपर लीक करने की वहाँ से आई है। एंड इस मामले में निजी स्कूल के एक जो भी हमारे पास शिक्षक थे समेत छः लोगों को जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है। इसमें मंडी के जो पुलिस अधीक्षक हैं उन्होंने क्या कहा है आपके पास, उन्होंने कहा है कि हमने जांच शुरू कर दी है। एंड चेन बोर्ड ने भी इसमें जो है आपके पास अपनी रिपोर्ट जो है वो कही है। और इन्होंने क्या कहा है कि सिर्फ एक जगह के ऊपर ऐसा केस आने से जो है हम पेपर को रद्द नहीं करेंगे। ओके, यानी ये जो है आपके पास सिर्फ एक जगह के ऊपर ही ये केस आया है, तो इसीलिए इस पेपर को रद्द जो है वो नहीं किया जा सकता। ओके, बाकी जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके ऊपर जो है वो केस कर दिया गया है।
बाकी ये सभी चीज़ें हैं तो तकरीबन 300 के आसपास जो ये वैकेंसीज थी जो कि भरे जानी थी और पाँच सौ सतारह केंद्र जो है वो हिमाचल में बनाए गए थे। तो देखिए ये तो वो पोजीशन है जो कि पकड़ी गई है। अब ऐसा भी हो सकता है ऐसी पोजीशंस भी होगी जो पकड़ी नहीं गई होंगी। तो ये सील हमें ये चीज़ हमें समझ नहीं आती है कि किस तरह से जो है बोर्ड पूरे के पूरे पेपर करवाता है और ये प्राइवेट इंस्टीट्यूट जितने भी हैं उनको पेपर करवाने की परमिशन क्यों दी जाती है, ये चीज़ समझ नहीं आती। अगर कोई प्राइवेट इंस्टीट्यूट अगर पेपर करवा रहा है तो वहाँ पे कैमराज़ की पूरी की पूरी कंडीशंस रखी जाए कि जहाँ पे भी पेपर होगा वहाँ पे कैमराज़ जो है वो प्रेजेंट होने चाहिए। अगर वहाँ पे कैमराज़ नहीं है, उनकी रिकॉर्डिंग नहीं है, तो फिर इस तरह से जो है ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। ओके, तो ये काफ़ी चीज़ें गलत है और इससे काफ़ी स्टूडेंट्स जिन्होंने तैयारी की होती है उनको काफ़ी धक्का लगता है। देखो पेपर दोबारा होगा तो जिन्होंने तैयारी की थी उनको भी, जिनका पेपर काफ़ी अच्छा हुआ है, अपनी मेहनत से उन्होंने इस पेपर को किया है, उनको फिर काफ़ी दिक्कत होगी उसमें। वहीं पे जो भी अदर स्टूडेंट्स हमारे पास होते हैं जो, जो कि चीटिंग कर रहे हैं, जिनकी वजह से, इसलिए ये जितने भी गवर्नमेंट स्कूल्स हैं बेसिकली उन्हीं में ये एग्ज़ाम होना चाहिए, जितने भी प्राइवेट स्कूल्स हैं उनमें ये एग्ज़ाम बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो I hope कि चयन बोर्ड इन बातों का आगे ख्याल रखे कि इन एग्ज़ाम्स को प्राइवेट में ना होने दिया जाए, क्योंकि जितने भी केस आते हैं आपके पास प्राइवेट कॉलेजेस हो गए, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हमारे पास हो गई, गवर्नमेंट में इस तरह के केस कम आते हैं। और अगर प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स में ये चीज़ें करवानी है तो उसमें पूरी तरह से जो है निरीक्षण रखा जाए, क्योंकि अगर आप इस तरह का एक टेस्ट ले रहे हैं जिसमें मैक्सिमम स्टूडेंट्स जो है पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो आप एक इस तरह से जो है स्टूडेंट्स को सामने लाइए ताकि वो एक सही दायरे में आकर, यानी जो भी आपकी परीक्षा है वो एक जिसे पारदर्शी हो, यानी पता लग सके सभी को। अब ओ एम आर सीट में ही गड़बड़ कर देंगे तो क्या कर सकते हैं। ओके, ये तो स्टूडेंट पकड़े गए, अगर ये नहीं पकड़े जाते तो फिर तो it means ये सिलेक्ट थे। ओके, काफ़ी स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जो नहीं पकड़े गए हैं, तो यहाँ पे तो चलो जांच हो जाएगी। तो गवर्नमेंट को भी इन सभी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए कि आगे से इन सभी चीज़ों में इस तरह की प्रॉब्लम ना हो। ओके, तो आपको पता ही है ये सिस्टम इसी तरह चलता है, आगे जाके भी ये समस्या आपको देखने को मिलेगी। पहले से भी जेओ के कितने एग्ज़ाम्स हैं जो अभी पेंडिंग पड़े हुए हैं, तो मे बी ये भी आपके पास इसी तरह से पेंडिंग रहे, बट आशा करेंगे कि जल्दी से इसका रिज़ल्ट आए और जो भी गुनहगार है उनको सज़ा मिले और बाकी जितने भी स्टूडेंट हैं उनको जो है इसमें कोई भी इशू देखने को ना मिले। ओके, तो पेपर कैंसिल नहीं होगा, इस तरह का जो है वो आगे से कह दिया गया है कि पेपर कैंसिल नहीं होगा आपके पास। एंड uh, इस चीज़ों को आप याद रखिए, ओके। तो आज की इस वीडियो में इतना ही है, थोड़ा सा यहाँ पे गड़बड़ हो गई जिसके चलते पूरी फाइल ख़राब हो गई। I think इसमें कुछ एरर आ गया जिससे ये करप्ट हो चुकी है, ओके। नो प्रॉब्लम, जो भी बात मैं आप तक पहुंचाना चाहता था वो हमने आप तक शेयर कर दी है। बाकी मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर चैनल के ऊपर आप न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।